गंगराडे ने बताया कि चार जनवरी को नवंबर निर्वाचित सदस्य शपत लेंगे सदस्यों को प्रोटेम स्पीकर रामपू कार सिंग शपत दिलाएंगे इसके बाद विदान सभा अध्यक्ष का निर्वाचन होगा उन्होंने बताया कि 7 जनवरी को सदन में राज्यपाल का अभिभाशन होगा वही नो दस जनवरी जनवरी और 11 जनवरी को राज्यपाल के अभिभाशन पर प्रस्तुत कृत गिता ग्यापन प्रस्ताव पर चर्चा होगी सचेव ने बताया कि इस सत्र में वित्तिय कार्य के साथ ही अन्यशास्किय कार्य संपादित किये जाने की संभावना है 36 गर में इस विदान सभा चुनाव में कॉंग्रेस की जीत के बाद मुखे मंतरी भूपेश बगेल के नित्रित्व में नई सरकार का गठन हो गया है विदान सभा चुनाव में कॉंग्रेस को 68 सीटों पर भारतिय जनता पार्टी को 15 सीटों पर तथा जनता कॉंग्रेस 36 गर्जे और बहुजन समाज पार्टी कट बंदन को 7 सीटों पर जीत मिली है